हँसी रोक पाओ तो बोलना। पप्पू अपनी मम्मी से बुरी तरह पीटने के बाद अपने पापा से बोला, आप कभी पाकिस्तान गए हो? पापा ने कहा, नहीं बेटा। पप्पू ने फिर पूछा, कभी अफगानिस्तान गए हो? पापा ने फिर कहा, नहीं बेटा। पप्पू ने कहा, तो फिर ये आतंकवादी आइटम कहाँ से लाए? चिंटू, पप्पू, तुम्हारी आँख क्यों सूजी हुई है? पप्पू, कल मैं अपनी पत्नी के बर्थडे की केक लेकर गया था। चिंटू, लेकिन इसका आँख सूजने से क्या संबंध है? पप्पू, भाई, मेरी पत्नी का नाम है तपस्या, पर केक वाले बेवकूफ दुकानदार ने गलती से लिख दिया हैप्पी बर्थडे समस्या। कल मैं रास्ते से जा रहा था तो एक भाभी जी ने मुझे स्माइल दी तो मैंने पचास की नोट पे नंबर लिख के दिया। आगे जाके उसने गोलगप्पे खा लिए। अब सुबह से गोलगप्पे वाले का दस बार मैसेज आ चुका है। कैसे लगे गोलगप्पे? आप ही बताओ अब मैं करूँ तो क्या करूँ? पत्नी, हेलो कहाँ हो? पति, याद है, पिछली दीपावली पे हम एक ज्वेलरी शॉप पे गए थे, जहाँ तुम्हें एक हार भी पसंद आया था। पत्नी खुशी से, हाँ, याद आया। पति, तब मेरे पास पैसे नहीं थे और मैंने कहा था कि एक दिन ये हार तुम्हें लाके दूँगा। पत्नी बहुत ज़्यादा खुशी से, हाँ हाँ, बिल्कुल याद है। पति, उसी की बगल वाली दुकान में बाल कटवा रहा हूँ और लेट आऊँगा। दोस्तों, शेयर करो अपने ऐसे हिम्मत वाले दोस्त को। पप्पू अपनी पत्नी से बोला, जब तुम्हारा जन्म हुआ होगा तो सारा आकाश झूम उठा होगा और पूरे देवलोक में खुशी की लहर छा गई होगी। सभी देवताओं ने मिठाई बांटी होगी और फूलों की बरसात हुई होगी। पत्नी खुशी से बोली, हाय सच्ची? पप्पू बोला, हाँ, और वो बोले होंगे कि हमारी जान छूटी, अब धरती वाले भुगतेंगे। बचपन में सोचता था बड़ा होकर गरीबों की मदद करूँगा। बड़े होने पर पता चला वो गरीब में ही हूँ। क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है? एक अंग्रेज़ ने एक मारवाड़ी से पूछा, आप अपने कर्मचारियों को समय पर ऑफ़िस आने के लिए कैसे प्रेरित करते हो? मारवाड़ी बोला, ये तो बहुत आसान काम है। मेरे यहाँ तीस लोग काम करते हैं और मैंने फ्री पार्किंग सिर्फ़ उनतीस ही बनाए हैं। तीसवीं का पार्किंग चार्ज सौ रुपए है। मेरे यहाँ तो सौ रुपए बचाने के लिए सब एक दूसरे के पहले आने की कोशिश करता है। अंग्रेज़ ने ज़मीन पर लेटकर प्रणाम किया।